आईना देख अपना सा मुँह लेके रह गए। आईना देख अपना सा मुँह लेके रह गए। साहब को दिल न देने पे कितना गुरूर था। सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूँ आपके साथ हर्षिता और आप देख रहे हैं Times Mail. इस वक्त देश की सबसे पुरानी पार्टी के नेता राहुल गांधी अपनी भारत जोड़ो यात्रा पर निकल चुके हैं। अक्सर घूमने फिरने और छुट्टियाँ मनाने के शौकीन राहुल गांधी अब कई राज्यों की सैर पर निकले हैं। उनकी यात्रा महज सैर सपाटे के लिए नहीं, बल्कि ये एक राजनीतिक यात्रा है जिसे विपक्ष को एकजुट करने की मुहिम के तौर पर देखा जा रहा है। लेकिन राहुल गांधी इस वक्त अपनी टी शर्ट की वजह से बदनामे जमाना हो चुके हैं। लेकिन सवाल है, जिस देश के प्रधानमंत्री लाखों का कपड़ा पहनते हो, विदेशी चश्मा, घड़ी और पेन का इस्तेमाल करते हुए, ऐसे में राहुल गांधी का टी शर्ट कब से सियासी मुद्दा बन गया? दरअसल अब जाकर पता चला है कि आखिर अचानक से टी शर्ट की वजह से क्यों हंगामा होने लगा। दरअसल टी शर्ट तो बस एक बहाना है जिसकी आड़ में बीजेपी अपने उस नेता की खबर को दबाना चाहती है, जिससे बीजेपी की थू थू हो रही है। हम बात कर रहे हैं केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी की, जो गोवा में रेस्टोरेंट और बार चलाने के मामले में बुरी तरह फंसती नजर आ रही हैं, जिसके बाद बीजेपी को अपनी बदनामी का डर सताने लगा है। एक तरफ हमारे प्रधानमंत्री 18-18 घंटे काम करते हैं, कम पैसे में अपना खर्च चलाते हैं, वहीं दूसरी तरफ उन्हीं की मंत्री स्मृति ईरानी ने न सिर्फ प्रधानमंत्री बल्कि भारतीय जनता पार्टी को बदनाम करके रख दिया है, जिनकी वजह से बीजेपी ज्यादा सवालों में घिरती जा रही है। अब स्मृति ईरानी गोवा में रेस्टोरेंट और बार चलाने को लेकर यही कहती आ रही हैं कि गोवा स्थित सिली सोल्स एंड बार में उनका, उनकी बेटी का और उनके परिवार का कोई लेना देना नहीं है। लेकिन अब पता चला है कि इसका ताल्लुक स्मृति ईरानी से है। इस रेस्टोरेंट को लेकर स्मृति ईरानी खूब हंगामा किया था। कांग्रेस के नेताओं को अदालत में घसीटने वाली स्मृति ईरानी ने अदालत को भी शायद गुमराह करने की कोशिश कर दी है, जिसकी वजह से स्मृति ईरानी पर गिरफ्तार का खतरा भी मंडरा रहा है। अगर स्मृति ईरानी अदालत से झूठ बोलने और गुमराह की दोषी पाई जाती हैं तो ये मोदी सरकार पर बहुत बड़ा दाग होगा। बार चलाने के लिए गलत तरीके से लाइसेंस हासिल करने का मामला भी सिर पर तलवार की तरह लटक रहा है। जब कोई इंसान किसी बड़े ओहदे पर काबिज होता है तो जिम्मेदारियां भी बड़ी हो जाती हैं। जब एक बड़ी जिम्मेदारी वाले ओहदे पर रहकर कोई गलत काम को अंजाम देता है, तब उनके ओहदे और उनकी काबिलियत पर सवाल उठना लाजिम है। इससे पहले एक फूड ब्लॉगर ने अपने एक एपिसोड में स्मृति ईरानी की बेटी का इंटरव्यू किया था, जिसमें ईरानी बेटी बाकायदा पोर्क खाती हुई नजर आ रही हैं। लेकिन मांस मदिरा से खुद को पाक साफ बताने वाली बीजेपी स्मृति ईरानी और उनकी बेटी के मामले में कुछ भी बोलने के लिए तैयार नहीं है। जितना भी शोर शराबा हुआ, या फिर हो रहा है, उसमें बीजेपी बिल्कुल खामोश नजर आ रही है। ऐसा लगता है कि बीजेपी ने स्मृति ईरानी को एकदम उन्हीं के हाल पर छोड़ दिया। लेकिन अब सिली सोल्स एंड बार का ताल्लुक स्मृति ईरानी से जुड़ रहा है। आखिर टी शर्ट की आड़ में छिप रही है बीजेपी। आखिर कैसे स्मृति ईरानी ने अदालत को किया गुमराह? आखिर कैसे कोरा झूठ बोल रही है मोदी की मंत्री? आखिर कैसे रेस्टोरेंट और बार से जुड़ा स्मृति ईरानी का रिश्ता? आखिर कैसे बीजेपी ने स्मृति ईरानी से किया किनारा? बताएँगे आपको और भी बहुत कुछ, लेकिन आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल Times Mail को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन का नोटिफिकेशन बटन भी प्रेस कर दें ताकि बिना देरी हमारी हर खबर आपको मिलती रहे। लौटते हैं आप खबर की तरफ। Silly Souls cafe and bar को लेकर स्मृति ईरानी फिर से चर्चा में आ गई हैं। अब तक स्मृति ईरानी और उनका परिवार सिली सोल्स कैफे से जुड़े होने से इनकार करता रहा, लेकिन अब सूचना के अधिकार यानी आरटीआई के खुलासा हुआ कि स्मृति ईरानी के परिवार से इसका सीधा ताल्लुक है, जिसके बाद स्मृति ईरानी के दावे पर सवाल उठते नजर आ रहे हैं। आरटीआई से पता चलता है कि सिली सोल्स कैफे जिस कंपनी के नाम से है वो स्मृति ईरानी के पति जुबिन ईरानी की कंपनी की साझेदारी में है। आरटीआई के तहत मांगी गई जानकारी में बताया गया है कि गोवा के असगांव में Silly Souls cafe and bar को जारी किया गया food and drugs licence it all food and beverages limited liability partnership LLP के नाम से है। ये company Ugra mercantile private limited के साथ साझेदारी में काम कर रही है। उग्रा मर्केंटाइल में केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के पति जुबिन ईरानी निदेशक हैं। एक एडवोकेट आयर्स रॉड्रिक्स के आरटीआई के जवाब में गोवा के खाद्य और औषधि प्रशासन यानी एफडीए ने ये जानकारी दी है। स्मृति ईरानी अपने परिवार का उस बार से किसी तरह का ताल्लुकात से इनकार करती चली आ रही हैं। एक बयान में स्मृति ईरानी की बेटी के वकील ने कहा था कि उनके मुवक्किल न तो मालिक है और न ही सिली सोल्स गोवा नामक रेस्टोरेंट का संचालन कर रहे हैं। इसको लेकर इल्जाम लगाने पर ईरानी ने जुलाई महीने में कांग्रेस नेता जयराम रमेश पवन खेड़ा को मानहानि का नोटिस भी भेजा था। तब कांग्रेस नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इल्जाम लगाया था कि स्मृति ईरानी की बेटी गोवा में बार चलाती है और उसका लाइसेंस अवैध है। इल्जाम लगाया गया था कि जिस शख्स का ये लाइसेंस मिला था उसकी मौत हो चुकी है। कांग्रेस के इस इल्जाम के बाद स्मृति ईरानी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और आंखों में आंसुओं के साथ कहा था कि वो चूंकि राहुल गांधी और सोनिया गांधी पर कड़े सवाल पूछ चुकी हैं, इसलिए उन्हें घेरा जा रहा है। केंद्रीय मंत्री ईरानी ने कहा था कि उनकी बेटी का कोई बार गोवा में नहीं है। News website Satya Hindi dot com ने कहा था कि अब आरटीआई के तहत मिले दस्तावेजों के अनुसार असगांव गांव के सर्वेक्षण संख्या दो सौ छत्तीस बटा बाईस के तहत सर्वेक्षण की गई संपत्ति के एंथनी डिगामा द्वारा इटॉल खाद्य और पेय पदार्थ एलएलपी को पचास हजार रुपए के मासिक किराए पर एक जनवरी 2021 से 10 साल के लिए पट्टे पर दिया गया था। ये पहले ही सामने आ चुका है कि Silly Souls cafe and bar द्वारा Etol food and beverages LLP के नाम पर जीएसटी नंबर एएआईएफई सात शून्य तीन नौ एच वन जेड एम का इस्तेमाल किया जा रहा है। आपको बता दें कि वकील आयर्स रॉड्रिक्स की शिकायत पर कारण बताओ नोटिस भेजा गया था। इसमें वकील ने आरोप लगाया था कि शराब के लाइसेंस को इस साल जून में एंथोनी डी गामा के नाम पर रिन्यू कराया गया था, जबकि एंथोनी डी गामा की मई 2021 में मौत हो चुकी है। उन्होंने अपनी शिकायत में बृहन्मुंबई महानगरपालिका की ओर से जारी मृत्यु प्रमाण पत्र को भी संलग्न किया था। गोवा के आबकारी कमिश्नर ने इस मामले में संपत्ति के मालिकों मर्लिन एंथोनी डी गामा और उनके बेटे डीन डी गामा को कारण बताओ नोटिस जारी किया था। आबकारी आयुक्त ने नोटिस में कहा था कि रेस्टोरेंट के मालिक सात दिन के भीतर इसका जवाब दें। आयर्स रॉड्रिक्स ने सत्य हिंदी के साथ बातचीत में कहा कि उन्होंने आबकारी आयुक्त के सामने इस बात को रखा कि इस मामले में आबकारी लाइसेंस धोखाधड़ी करके दिया गया है और ये पूरी तरह नियमों के खिलाफ है। उन्होंने कहा कि इसके बाद आबकारी आयुक्त ने दो मुद्दों को तय किया और उन्होंने प्रतिवादियों यानी एंथोनी की पत्नी और उनके बेटे को निर्देश दिया कि वे इस बारे में अपना जवाब दें। अपने परिवार के ऊपर लगाए गए आरोपों को केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने खारिज किया था। उन्होंने अदालत का दरवाजा भी खटखटाया था। दिल्ली हाईकोर्ट ने अपने आदेश में कांग्रेस के आरोपों को खारिज करते हुए कहा था कि स्मृति ईरानी और उनकी बेटी गोवा रेस्टोरेंट और बार के मालिक नहीं है। अदालत ने कहा था कि कांग्रेस नेता जयराम रमेश, पवन खेड़ा ने एट्टा डिसूजा ने अन्य लोगों के साथ मिलकर बीजेपी नेता स्मृति ईरानी और उनकी बेटी पर झूठे तीखे हमले की साजिश रची। अदालत ने कहा था कि दस्तावेजों पर विचार करने पर यह स्पष्ट रूप से देखा गया है कि ऐसा कोई लाइसेंस नहीं था जो कभी वादी या उसकी बेटी के पक्ष में जारी किया गया था। वादी या उसकी बेटी रेस्टोरेंट के मालिक नहीं है। अदालत ने तीन कांग्रेस नेताओं के खिलाफ महिला और बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी द्वारा दायर दो करोड़ के दीवानी मानहानि के मुकदमे की सुनवाई करते हुए कहा कि वादी या उनकी बेटी ने कभी लाइसेंस के लिए आवेदन नहीं किया था। वहीं दूसरी तरफ न्यूज वेबसाइट द वायर ने भी इस मामले में दावा किया है कि गोवा के विवादित बार और स्मृति ईरानी के पति की फर्म का पता और जीएसटी नंबर एक ही है। तो इस तरह से आरटीआई से मिली जानकारी ने इस वक्त केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी द्वारा दिल्ली हाईकोर्ट में दाखिल उस हलफनामे पर सवालिया निशान लगा दिए हैं, जिसमें उनके द्वारा कहा गया है कि विवादित Sulli Souls cafe and bar का उनके परिवार का कोई भी संबंध नहीं है। तो क्या स्मृति ईरानी अदालत से झूठ बोला था? लेकिन अब इस मामले का खुलासा तभी होगा जब इसकी स्वतंत्र एजेंसी से जांच पड़ताल होगी। शायद इन्हीं वजहों से बीजेपी ने एकदम स्मृति ईरानी से दूरी बना ली है, वरना अब बीजेपी ने तूफान खड़ा कर दिया होता। इसलिए इस बात को बहुत ही आसानी से समझा जा सकता है कि टी शर्ट तो बस एक बहाना है, मकसद अपने नेता को बचाना है। बहरहाल चलते चलते आखिर में लाला माधव राम जौहर ने भी क्या खूब फरमाया है, आईना किस लिए उस शौक के मुंह चढ़ता है, आईना किस लिए उस शौक के मुंह चढ़ता है, कहीं कलाई न खुले चेहराए नूरानी से। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। हमारे वीडियो लिंक को फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप पर अपने रिश्तेदार यार दोस्तों को भी शेयर करें और बेबाक, निष्पक्ष, स्वतंत्र पत्रकारिता को सपोर्ट करने के लिए आप हमारे YouTube channel Times Mail को जरूर सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन की घंटी वाली बटन भी आप जरूर से दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन फौरन ही मिल जाए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में एक नई खबर के साथ। Harshita Mishra को दीजिए इजाजत। जय हिंद।